Hello everyone, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। इसमें हम डिस्कस करेंगे एक Letter को, और ये Letter होगा letter to editor on education beyond classroom teaching. ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है आप सभी के लिए, एक बार जरूर प्रिपेयर करके जाएगा। इससे रिलेटेड कोई टॉपिक आता है तो भी आप उसको लिख पाओगे, राइट। तो इस टॉपिक को प्रिपेयर करके जरूर जाइएगा, राइट दोस्तों। और इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को जरूर देख लीजिएगा, जिसमें आपको सारे इंपॉर्टेंट लेटर्स मिल जाएंगे जिनको आप प्रिपेयर कर सकते हो, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और साथ ही साथ Precis writing की प्लेलिस्ट और Essay की प्लेलिस्ट को भी देख लीजिएगा, उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट फ्रेंड्स। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मिल जाएगी। यहाँ पर आपको सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मिल जाते हैं, हंड्रेड प्लस Essay के टॉपिक यहाँ पे मिल जाएंगे और लेटर्स भी होंगे इसमें। जितने रिसेंट टॉपिक्स है वो सभी इसमें इंक्लूडेड हैं ताकि आप उनको प्रिपेयर कर सको। साथ ही साथ जितने भी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है Precis writing के वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप इन बुक्स को भी ले सकते हो Precis writing को प्रैक्टिस करने के लिए, राइट। और यहाँ पे आपको विद इन वर्ड लिमिट सारे के सारे टॉपिक मिल जाते हैं, लोएस्ट कॉस्ट में बुक मिल जाएगी, एडिशनल थर्टी परसेंट Discount भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इन बुक्स को ले सकते हो डिस्काउंटेड रेट्स पे, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले देख लेते हैं किस तरह से क्वेश्चन मिलेगा आपको, उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना होगा एग्जाम में, राइट। तो यहाँ पर जैसे क्वेश्चन दिया है कि you are Navneet और Pushpa living at forty eight F Neelam colony Tamil Nadu, ठीक है। यहाँ पर आपको इस तरह से एड्रेस दिया गया, आपका नाम भी दिया गया है। उसके बाद देखा और यहाँ पर बोला जा रहा है कि write a letter to the editor of the Hindu newspaper highlighting the importance of education beyond classroom teaching, ठीक है। यानी आपको बेसिकली जो है इंपॉर्टेंस बतानी है Classroom beyond teaching के बारे में, ठीक है। तो इसको कैसे लिखना है, किस तरह से बेस्ट तरीके से आप लिख सकते हो, इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे, राइट। तो सबसे पहले आपको स्टार्टिंग करनी है, यहाँ पे जो एड्रेस दिया जाएगा, एड्रेस जो आपको दिया गया है सेम टू सेम आपको वही लिखना है। तो जितना आपको जैसे दिया गया वैसे आप लिख लोगे, forty eight F Neelam colony Tamil Nadu, ठीक है। जो भी एड्रेस दिया जाएगा उसको एज इट इज़ लिख लेना है। उसके बाद आपको लिखनी होगी डेट, यहाँ पे जो भी करेंट डेट होगी उस डेट को आप एज इट इज़ यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको लिख के इसको एडिटर को लिख रहे हो, तो इसको दो तरह से लिख सकते हो, directly the editor the Hindu करके लिख सकते हो, अगर टू करके लिखना चाहते हो तो भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो to the editor the Hindu ऐसे करके लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, राइट। बस कॉमा वगैरह नहीं लगेंगे, कॉमा अवॉइड करना है आपको। इसके बाद सब्जेक्ट में क्या लिखोगे, सब्जेक्ट में आप लिखोगे highlighting the importance of education beyond classroom teaching. ये आपका क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। जो आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा वही आपका सब्जेक्ट इंक्लूड कर देना है, ठीक है, सिंपल सा। तो आपका इस तरह से आप पूरा फॉर्मेट फॉलो करते हुए चलेंगे। जो आपको Letter का फॉर्मेट है उसको एज इट इज़ फॉलो करना है, क्योंकि ये फॉर्मल Letter है, आप एडिटर को लिख रहे हो तो आपको फॉर्मल Letter का फॉर्मेट फॉलो करना है। अगर यही अगर आपको फ्रेंड को लिखने के लिए आता या किसी, अ, रिलेटिव को लिखने के लिए आता, तब उ-, उस केस में आप इनफॉर्मल Letter का फॉर्मेट फॉलो करते हैं, ठीक है। तो फॉर्मेट को जरूर ध्यान रखिएगा, फॉर्मेट के आपको एडिशनल मार्क्स मिल जाते हैं, राइट। तो इस वजह से ध्यान रखना है, आपको एडिशनल मार्क्स भी इस पर मिलते हैं। तो इस तरह से लिखते चले जाओगे।
इसके बाद आपको स्टार्टिंग कैसे करनी है, स्टार्टिंग यहाँ पे आप करोगे रिस्पेक्टेड सर से और उसके बाद लिखना शुरू करोगे। तो अब क्या-क्या लिखना है, कैसे लिखना है, ये देखते हैं। तो शुरुआत की लाइन आपकी सेम रहेगी, जितने भी आपके इनफॉर्मल लेटर्स होते हैं, जितने भी आप लेटर्स Editor को लिख रहे हो तो उसमें ये लाइन सेम रहेगी लगभग कि through the esteemed column of your newspaper I would like to draw the attention of the concern authorities. ठीक है, यहाँ तक आप जो है यहाँ तक लगभग सेम लिख सकते हो। उसके बाद आप वेरिएशन करना चालू शुरू करोगे, जहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिस हिसाब से वहाँ से आप अपना यहाँ पे वेरिएशन कर दोगे। Draw the attention of the concern authorities and public towards education beyond classroom teaching. ठीक है, जो क्वेश्चन दिया गया उसी को यहाँ पे इंक्लूड कर दोगे तो ये आपका फर्स्ट पैरा बन जाएगा। जो फर्स्ट लाइन आपकी रहेगी वो ऑलमोस्ट सिमिलर रहेगी इसी से। ठीक है, तो इसको आप इसी तरह से लिखेंगे। इसके बाद देखो, in our country most of the schools believe that classroom education is vital to be successful. यानी हमारी कंट्री में ज़्यादातर स्कूल्स जो है ये बिलीव करते हैं कि जो Classroom Education है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सक्सेसफुल होने के लिए, राइट। तो स्टार्टिंग आप इस तरह से करोगे कि classroom learning beyond classroom learning क्यों Education इंपॉर्टेंट है। तो पहली चीज़ आप ये बताओगे कि स्कूल लर्निंग, ज़्यादातर स्कूलों में क्या हो रहा है, स्कूल लर्निंग पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, बियॉन्ड Classroom पर नहीं। ठीक है, तो वो थोड़ा सा यहाँ पे आप बता दोगे। तो in this process they ignore other talents and skills of students like music, painting, sports, painting, sports, qualities such as courage, personality building, sports and community engagement. ठीक है, यहाँ पे आप बता सकते हो कि इस प्रोसेस में, Classroom Teaching के प्रोसेस में वो क्या है, जो टैलेंट और स्किल्स हैं स्टूडेंट की उसको इग्नोर कर देते हैं। जैसे पेंटिंग है, म्यूज़िक है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वालिटीज़ है, कम्युनिटी इंगेजमेंट है, पर्सनैलिटी बिल्डिंग है, इस तरह की चीज़ें जो है वो उतना फोकस नहीं करते, राइट। तो यहाँ पर इस तरह से आप यहाँ पे लिखना शुरू करोगे, बताना शुरू करोगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है Classroom, beyond Classroom learning क्यों इंपॉर्टेंट है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो ये आप यहाँ पे बताना शुरू करोगे इस तरह से, right. Instead of pushing the children like beast of burden, they should focus on the holistic development of the student. यानी कि स्कूल एंड कॉलेजेस को केवल चिल्ड्रन के ऊपर एक तरह से बोझ डालने की जगह वो उनको एक तरह से एनिमल ना ट्रीट करें, मतलब उस उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ ना डालें, बोझ डालने की जगह उनको उनके होलिस्टिक डेवलपमेंट पर फोकस करना चाहिए कि वो पूर्ण रूप से डेवलप हो सकें, राइट। तो इसके लिए Classroom के बियॉन्ड जाके भी चीज़ों को सिखाना चाहिए उनको, केवल Classroom में ही सारी चीज़ें वो नहीं सीख सकते, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे जो है आप बता सकते हो, इस तरह से स्टार्टिंग में इस तरह से बेहतर तरीके से इससे रिलेटेड पॉइंट्स आप लिख सकते हो, राइट। इसके बाद देखो, the school should suggest ways in which learning can take place outside Classroom. यानी स्कूल्स जो है वो कुछ ऐसे उनको वेज सजेस्ट करने चाहिए, ऐसे रास्ते बताने चाहिए जिसके थ्रू क्या है कि Classroom के बाहर यानी आउटसाइड Classroom भी लर्निंग हो सके, जिसके थ्रू लोग, बच्चे जो है, स्टूडेंट्स जो हैं या जो स्टूडेंट्स जो है वो कुछ सीख सकें। ठीक है, तो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं, वो भी आप यहाँ पे बताओगे। तो स्टार्टिंग आप इस तरह से कर लोगे इसमें, जो काफ़ी रेलिवेंट लगेगी और काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगेगी, राइट। तो यहाँ तक I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे इसको।
इसके बाद देखो आप सजेशन दे सकते हो कि क्या-क्या किया जाना चाहिए ताकि आउटसाइड लर्निंग को भी यहाँ पर बढ़ावा मिले। अब आउटसाइड लर्निंग के लिए क्या किया जा सकता है, कौन-कौन से वेज हैं, कौन-कौन से तरीके हैं, वो आप यहाँ पे बताओगे कि it may be in any form like visit to local communities, visit to farms, factories, offices, science centres और अ नेशनल पार्क। ठीक है, यानी जो स्कूल्स हैं वो खुद इस तरह की इवेंट ऑर्गेनाइज कर सकते हैं कि जो, जो, अ, अलग-अलग लोकल कम्युनिटीज़ को, को विजिट करने के लिए स्कूल स्टूडेंट्स को ले जा सकते हैं, फार्म, फैक्ट्रीज, ऑफिसेज और साइंस सेंटर्स या फिर नेशनल पार्क दिखाने के लिए ले जा सकते हैं, ताकि जो एस्पिरेंट्स हैं, जो बेसिकली चिल्ड्रन हैं, वो काफ़ी ज़्यादा सीख सकें और प्रैक्टिकल नॉलेज भी ले सकें चीज़ों के, अ, टेक्स्ट नॉलेज के अलावा प्रैक्टिकल नॉलेज भी उनके अंदर डेवलप हो सके, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे जो है इसको आप लिख सकते हो, इस तरह से बेसिकली इंपॉर्टेंस को बता सकते हो कि क्या इंपॉर्टेंस है classroom, आउटसाइड Classroom लर्निंग की, राइट। इसके अलावा देखो it offers them a new way of learning and contribute to live a successful life in the society. इससे क्या होगा, जो चिल्ड्रन है उनको न्यू वे सीखने को मिलेगा, नई तरह से चीज़ों को सीखने को मिलेगा और वे एक तरह से सक्सेसफुल बन सकेंगे अपनी लाइफ में और सोसाइटी में भी काफ़ी कुछ कंट्रीब्यूट कर सकेंगे, राइट। तो इस तरह से वो एक तरह से उनकी स्किल्स डेवलपमेंट होगा यहाँ पे, वो भी आप यहाँ पे बता सकते हो। इस तरह से वो सोसाइटी को समझेंगे और सोसाइटी के हिसाब से अपने आप को डेवलप करेंगे और फिर सोसाइटी के लिए ही वर्क करेंगे, right. It also offers practical understanding of the various subject and enhance their personal and social skills. ठीक है, अब इससे क्या होगा, उनकी प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग जो है बढ़ेगी अलग-अलग सब्जेक्ट को लेकर के, साथ ही साथ उनकी पर्सनल और सोशल स्किल्स में भी इजाफा होगा। उनकी जो सोशल स्किल्स है वो ग्रो करेंगी और वो लोगों से बात करना सीख जाएँगे, लोगों से अलग-अलग तरह से इंटरेक्ट करना सीख जाएँगे, अलग-अलग लोगों को जानना पहचानना, इस तरह की चीज़ें, मतलब जो सोशल स्किल्स हैं साथ ही साथ जो पर्सनल स्किल्स हैं वो भी उनके अंदर, जो इंटरपर्सनल स्किल्स होती हैं उनको वो सीख जाएँगे बेसिकली बेहतर तरीके से। तो इससे क्या है, उनकी तो पर्सनैलिटी में भी इन्हेंसमेंट आएगा, साथ ही साथ वो लोगों से और ज़्यादा अडेप्ट हो पाएँगे, राइट। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे आप बता सकते हो कि क्या करना चाहिए और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, राइट। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंस आपने बता दी, क्या करना चाहिए और सजेशन भी दे दिया, किस तरह से हम बियॉन्ड Classroom लर्निंग को एक तरह से, अ, फ्रोज कर सकते हैं, इन्फोर्स कर सकते हैं और बढ़ावा दे सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपने यहाँ पे बता दी, राइट। इसके बाद देखो, I would request you to publish this letter in your newspaper so that it reaches maximum people and the concern authorities can do the needful in this regard. ठीक है, अब आप क्योंकि न्यूज़पेपर एडिटर को लिख रहे हो तो आपको लास्ट पैरा में इसी तरह से लिखना पड़ेगा कि आप इस Letter को पब्लिश करें। आप, आप इस तरह से रिक्वेस्ट करोगे जो एडिटर है उनसे कि आप इस पब्ल-, इस Letter को पब्लिश करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जो न्यूज़पेपर, इस न्यूज़पेपर के माध्यम से ये Letter पहुंच सके।
साथ ही साथ जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं उन तक भी ये Letter पहुंच सके और वे जो हैं जिसके रिगार्डिंग जो ज़रूरत है उसके रिगार्डिंग कुछ लॉज या फिर कानून बनाएं या फिर उससे रिगार्डिंग कुछ स्टेप्स लें, राइट। जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो यहाँ पे करें। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसको कंप्लीट होलिस्टिक तरीके से लिख सकते हो और आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा कैसे इसको बेस्ट तरीके से आप लिख सकते हो। इसके बाद आपको लिखना है थैंकिंग यू, क्योंकि आप एडिटर को लिख रहे हो तो थैंकिंग यू लिखेंगे। उसके बाद योर्स फेथफुली या योर्स सिंसियरली लिख सकते हो। उसके बाद जो भी आपका नाम है, नवनीत या पुष्पा में से कोई एक नाम आप लिख लोगे अपने जेंडर के हिसाब से, राइट। तो आई होप आप लोग को क्लियर हो रहा होगा कि कैसे इस तरह के टॉपिक को लिखना है बेस्ट तरीके से और इस तरह का कोई भी टॉपिक आता है तो आप कैसे उसको लिख पाओगे, राइट। तो इसी तरह से प्रिपेयर करते रहिए, जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबको आप प्रिपेयर कर सकते हो। सभी आपको इसकी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट आप कंप्लीटली वॉच कर लीजिएगा। ऐसे, Letter, Precis और Application चारों की प्लेलिस्ट बनी हुई है, अलग-अलग जाके आप उनको देख सकते हो ताकि आपसे कुछ भी पूछा जाए तो आप उसको बेहतर तरीके से लिख पाओ, राइट। और इसके साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिल जाती है। साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करेगा इस वीडियो को, शेयर करेगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.